चेन्नई सुपर किंग्स ने शुरू किया अपना ट्रेनिंग कैंप। धोनी और रायडू समेत बड़े-बड़े खिलाड़ी हुए ट्रेनिंग कैंप में शामिल। जानेंगे पूरी खबर, वीडियो को आखिर तक देखना ना भूलें। चेन्नई सुपर किंग्स से जुड़ी हर खबर के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो में अब आगे बढ़ते हैं। IPL 2022 की शुरुआत 26 मार्च से हो रही है। MS Dhoni IPL 2022 की तैयारी के लिए ऑक्शन से पहले ही चेन्नई पहुंच गए थे। हालांकि अब महेंद्र सिंह धोनी समेत चेन्नई के सभी खिलाड़ी सूरत पहुंच चुके हैं और सूरत में ट्रेनिंग कैंप शुरू कर दिया है। धोनी ने ऑक्शन से पहले ही IPL 2022 की तैयारियां शुरू कर दी थी। वो पिछले एक महीने से नेट्स में जमकर पसीना बहा रहे हैं। वो नेट्स में जमकर बल्लेबाजी का अभ्यास भी कर रहे हैं। धोनी ने IPL 2022 से पहले सभी टीमों को चेतावनी दे दी है। वो IPL 2022 में भी धमाल मचा सकते हैं। MS Dhoni के अलावा Ambati Rayudu Chennai Super Kings के ट्रेनिंग कैंप के साथ जुड़ चुके हैं। उनका प्रदर्शन IPL 2021 में अच्छा रहा था। अब वो IPL 2022 में भी धमाल मचाना चाहेंगे। Ambati Rayudu ही नहीं, रॉबिन उथप्पा भी IPL 2022 के लिए जमकर पसीना बहा रहे हैं। वो भी चेन्नई की टीम के साथ जुड़ चुके हैं। इसके अलावा कई और ऐसे खिलाड़ी हैं जो ट्रेनिंग कैंप का हिस्सा बन चुके हैं और जो फिलहाल इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं। IPL 2022 से पहले चेन्नई सुपर किंग्स के फैंस के लिए एक बुरी खबर आ रही है। तेज गेंदबाज Deepak Chahar IPL 2022 से बाहर हो चुके हैं। चेन्नई की टीम ने चाहर को 14 करोड़ रुपए की कीमत पर खरीदा था। अब चेन्नई के पास एक अच्छे तेज गेंदबाज की कमी है। इसके अलावा Ruturaj Gaikwad एनसीए में है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Ruturaj Gaikwad IPL 2022 से पहले फिट हो जाएंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इस वीडियो में इतना ही। आपकी राय में क्या चेन्नई सुपर किंग्स IPL 2022 का खिताब जीत पाएगी या नहीं? चेन्नई सुपर किंग्स की हर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।